जी हाँ, आप 10 सेकंड में, मात्र और मात्र 10 सेकंड में ऐसे सवालों को हल कर पाएंगे जिसको यदि आप साधारण तरीके से हल करना सीखें तो आपको 5 से 10 मिनट लगेंगे। ठीक जैसे देख सकते हैं एग्जाम्पल आपने थंबनेल में देखा ही होगा, तीन टाइप के प्रश्नों को आज हम देखेंगे गणित के, जिसको आप 5 से 10 सेकंड में हल कर पाएंगे। तो वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए चलते हैं आज के क्वेश्चन की ओर, प्रश्नों की ओर। तो देखिए पहला हमारा क्वेश्चन है आपका, इसमें आपको ज्ञात करना है इकाई का अंक। तो आप कैसे ज्ञात करेंगे? मान लीजिए आप साधारण तरीके से ज्ञात करते हैं तो इसका गुणा करेंगे पहले, फिर इसका करेंगे, फिर इसका, बहुत टाइम लगेगा आपको। तो कैसे हल करेंगे इसको देखिए साधारण तरीके से सभी का इकाई इकाई का अंक ले लीजिए। कौन सा अंक ज्ञात करना है आपको? इकाई का अंक। ठीक, तो ये ट्रिक आपको इकाई के अंक के लिए ही काम देगा। तो सभी का इकाई का अंक ले लीजिए। इकाई मीन्स होता है आपका इंग्लिश में वंस, ठीक, वंस होता है तो वंस ले लीजिए। तो इसमें इकाई कौन सा है? थ्री। उसके बाद इकाई आपका है सिक्स, उसके बाद आपका इकाई है टू, ठीक, थ्री सिक्स टू, उसके बाद आपका इकाई है सेवन। सभी को मल्टीप्लाई कर दीजिए। जी हाँ, देखिए इकाई थ्री सिक्स टू सेवन, इस, इसका मल्टीप्लाई। अब देखिए तीन छंग अठारह, मतलब थ्री सिक्स जा एटीन, एटीन हुआ यहाँ। यहाँ भी अब आप इकाई का ही अंक केवल लीजिएगा, क्या इकाई का ही अंक आपको लेना है। फिर आठ दूना सोलह, कितना हुआ सोलह। फिर यहाँ भी आपका इकाई का अंक लेना है। फिर सात छंग बयालीस, कितना आया बयालीस, तो आपका इकाई का अंक क्या होगा इसका दो। जी हाँ, इस पूरे संख्या में इकाई का अंक क्या होगा आपका दो, निकल गया। अब जितनी जल्दी इस पहाड़ा पढ़ने जानेंगे आपको ज्यादा से ज्यादा नौ तक का पहाड़ा आने चाहिए इसमें, नाइन तक का। उसके बाद आप इजी दस सेकंड में सवालों को हल कर लेंगे। इसका कितना आया दो, क्योंकि देखिए छह तिया अठारह, फिर इसमें इकाई लिए अठारह दूना मतलब आठ दूना सोलह, फिर फिर इसमें इकाई लिए छह, फिर छह सात सत्ते बयालीस, तो आपका बयालीस में इकाई क्या है दो, तो इसमें इकाई का अंक क्या होगा दो। चलिए एक दूसरा उदाहरण के साथ आपको देखते हैं। अच्छा लगे एक छोटा सा लाइक जरूर कीजिएगा। देखिए मान लीजिए हमारे पास ये कोई संख्या है, इसमें आपको बोल दिया इकाई का अंक ज्ञात करो। जी हाँ, इकाई का अंक ज्ञात करो। देखिए कैसे ज्ञात करेंगे, सभी का इकाई का अंक ले लीजिए। ये देखिए कितना है आपका चार गुणा चार गुणा आठ गुणा चार ले लिए। अब देखिए इसको कैसे करेंगे, आठ चक्को बत्तीस आपका हो गया, यहाँ कितना आया बत्तीस, बत्तीस में इकाई का अंक लीजिए दो, फिर चार दूना आठ, इसमें आपका इकाई ही है तो इकाई लेना जरूरत नहीं है। फिर आठ चक्को बत्तीस आपका, तो बत्तीस में दो, मतलब इकाई का अंक आपका क्या हुआ इसका दो, दो है इसका इकाई का अंक।
इकाई का अंक इसमें क्या है, आपकी ये जो संख्या है ये आपके इसमें पूरे में इकाई का अंक आपका दो आएगा। जी हाँ, दो आएगा। आप तुरंत बता दिए, मात्र पांच सेकेंड से दस सेकेंड में आप इसको हल करके बता देंगे कि इसमें इकाई का अंक ये है। ठीक, तो जी हाँ, इस टाइप से आप इकाई का अंक ऐसे क्वेश्चनों को बता सकते हैं। चाहे जो भी क्वेश्चन रहे आपका, जो भी प्रश्न रहे, मल्टीप्लाई रहे, इकाई का अंक आपके पास पूछे मल्टीप्लाई में, तो आप इसी टाइप से हल करके निकाल सकते हैं हमारा। तो यह है हमारा पहला टाइप क्वेश्चन को हल करने का। अब हम देखते हैं दूसरा तरीका। यहाँ से देखिए, तो आपको अच्छा लगता होगा तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और सभी तक इसको शेयर कीजिएगा। अब हम दूसरे टाइप की चर्चा करते हैं। देखिए दूसरा टाइप क्या है। मान लीजिए आपके पास है यहाँ सात की सेवन की पावर आपका है थर्टी ट्वेंटी थ्री माइनस थ्री की पावर आपका है थर्टी वन। इसमें आपको ज्ञात करना है इकाई का अंक, इकाई अंक। तो कैसे ज्ञात करेंगे, देखिए सात की घात तेईस और माइनस तीन की घात इकतीस, ठीक, मतलब सेवन की पावर ट्वेंटी थ्री माइनस थ्री की पावर थर्टी वन। जब भी ये, ये जो फार्मूला अभी मैं बताऊंगा आपको सेवन की पावर और थ्री की पावर में ही काम देगा। जैसे आपको सेवन की पावर ट्वेंटी थ्री इसका इकाई का अंक ज्ञात करना है तो आप क्या कीजिएगा, सबसे पहले जो घात में है आपके पावर में है उसको फोर से मल्टीप्लाई कर, फोर से डिवाइड कर दीजिएगा। देखिए ट्वेंटी थ्री है, इसको फोर से डिवाइड कर दीजिए, जैसे भी आपको डिवाइड आता है कर दीजिए। ठीक, जैसे आपके पास चार पंचे बीस हो गया, चार पंचे बीस तो कितना शेष फल बचेगा यहाँ थ्री। आप ऐसे भी डिवाइड कर सकते हैं यदि आपको नहीं आता तो। ट्वेंटी थ्री फोर फाइव बार करेंगे ट्वेंटी आएगा थ्री, आपका शेषफल मतलब रिमाइंडर कितना बचा थ्री, शेषफल आपका थ्री बचा। तो यहाँ जो थ्री शेषफल बचा, जितने भी शेषफल बचे उतने बार इसका मल्टीप्लाई कर दीजिए, सेवन सेवन तीन बार मल्टीप्लाई। अब इसमें इकाई का अंक अपने क्या ज्ञात करना है, इकाई का अंक, तो इसमें इकाई का अंक ज्ञात कर लीजिए। तो इकाई का अंक अभी मैंने बताया सात सत्ते उनचास, नौ आया, नौ बस लीजिए इसमें नाइन, उसके बाद नौ सत्ते तिरसठ आपका कितना आया तिरसठ, मतलब आपका इकाई का अंक कितना आया तीन। जी हाँ, इकाई का अंक आपके कितने आया तीन। वीडियो नहीं समझ आया होगा पीस मतलब बैक करके दस सेकंड पीछे देख सकते हैं। यहाँ मैंने कैसे निकाला, देखिए यहाँ चार पंचे बीस, शेषफल आपके तीन बचे तो सात का गुणा तीन बार कर दिए, सात सत्ते उनचास, नौ, उसके बाद उनचास में आपका नौ इकाई है, फिर नौ सत्ते तिरसठ में तीन, आपका ये आपका इकाई का अंक तीन हो गया इसमें। तो इसमें आपके इकाई के अंक कितने आएंगे टोटल इसमें, तो आपके थ्री आ जाएंगे, थ्री यहाँ हो गया इसका, ठीक, इसका मान आपका थ्री हो गया। अब इसमें अपने को इकाई का अंक ज्ञात करना है तो देखिए इस टाइप से इसमें भी ज्ञात कर सकते हैं। वीडियो पॉज करके आप उतार सकते हैं, नोट में उतारना चाहें तो। अब तीन की घात इकतीस को हम हल करते हैं तो इसको भी देख लीजिए, इकतीस को आप चार से भाग दे दीजिए तो कितना आएगा आपका शेषफल, चार एकम चार, सात चौको अट्ठाईस, आपके आ जाएंगे तीन, तीन इसमें भी शेषफल आएगा। आप ऐसे करके भी भाग दे सकते हैं, तीन दस हाँ इसको चार से आपको डिवाइड देना है, ठीक। तो कितना आएगा आपका? अट्ठाईस आएगा सात बार में। फिर आपको तीन शेषफल बच जाएंगे, मतलब तीन रिमाइंडर बच जाएंगे इसमें, ठीक। तो आपको क्या करना है, तीन का तीन बार मल्टीप्लाई करना है, जितने यहाँ शेषफल बचेंगे उतने बार आपको मल्टीप्लाई करना है। तो देखिए तीन, यहाँ आपके तीन तिहाई नौ, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस में आपका इकाई अंक कौन सा है? सेवन। तो आपके इकाई अंक कितने बचे इसमें? सेवन, ठीक। इसका इकाई अंक कितना है? सेवन, इसका इकाई अंक कितना है? थ्री। तो अब देखिए थ्री माइनस सेवन हम कर देते हैं, इसके जगह पे थ्री लिखेंगे, इसके जगह पे सेवन लिखेंगे। अब इसको घटा के आपको इकाई का अंक ज्ञात करना है। तो ये तो केवल इकाई अंक लाए हैं हम, इसमें दहाई सैकड़ा कुछ अंक जरूर आएंगे। तो जो भी अंक आएंगे तीन में सात नहीं घटता है, आपने पहले भी देखा होगा। तो क्या करते हैं हम, इधर से कैरी लेते हैं, ठीक। इधर से कैरी मतलब इधर से हासिल लेते हैं, ठीक। तो हासिल कुछ भी अंक इधर रहे, मान लो एक्स वाई जेड कुछ भी रहे, हासिल लेंगे तो यहाँ क्या आ जाएगा आपका? तेरह हो जाएगा, ठीक। इधर से एक हासिल लेंगे तो यहाँ तेरह हो जाएगा, तेरह में सात घटाएंगे आपका छह आ जाएगा। कितना आएगा? तेरह में सात घटाएंगे आपका छह आ जाएगा। तो इसका आंसर कितना होगा, इकाई का अंक यहाँ कितना होगा आपका? छह, ठीक। इकाई का अंक आपका यहाँ कितना होगा? छह। चलिए एक और उदाहरण की मदद से देखने की कोशिश करते हैं। एक ट्रिक जो अभी मैंने आपको बताया, ट्रिक केवल आपका सेवन की घात में रहे या थ्री की घात में रहे, कोई भी चीज सात की घात में और तीन की घात में तभी लागू होगा। जैसे आपका यहाँ सात की घात में अड़तालीस हो गया, ठीक। इसका इकाई का अंक ज्ञात करना है आपको, इकाई अंक ज्ञात करना है। तो देखिए कैसे ज्ञात होगा। अड़तालीस को आप भाग दे दीजिए चार से, ठीक। कितना आ जाएगा? चार एकम चार, चार दूना आठ, बारह चौको अड़तालीस। शेषफल आपको कितना बचेगा? यहाँ शेषफल की बात करें तो आपका जीरो बचेगा। कितना बचेगा शेषफल? जीरो। जी हाँ, आप भाग देंगे तो चार एकम चार, चार दूना आठ, शेषफल आपका जीरो बचेगा। अब शेषफल आपका जीरो बचा तो यहाँ क्या करना है आपको? सात की घात जीरो। क्या करना है? सात की घात जीरो, मतलब सात की घात जीरो मतलब आपका क्या होता है? वन। क्या होता है? वन। सात की घात जीरो बराबर वन। तो यहाँ इकाई का अंक आपका क्या आ जाएगा? वन और वन, ठीक। और यही आपका यदि रहे, देखिए यही आपका यदि रहे सेवन की घात पचास, ठीक। तो आप क्या करेंगे? पचास बट्टा चार, चार एकम चार, चार दूना आठ, कितने बचे आपके शेषफल? दो। दो आपके शेषफल बच गए, भाग दे सकते हैं। तो यहाँ करेंगे सात की घात दो, मतलब सात गुणा सात, दो बार करेंगे सात सत्ते उनचास। तो यहाँ इकाई का अंक आपका कितना आ जाएगा? सात की घात पचास में इकाई का अंक नौ। यहाँ देखिए नौ आया हमारा, तो सात की घात पचास में इकाई का अंक क्या आएगा? नौ। तो ज्ञात कर लिए तुरंत, इकाई का अंक नौ आ गया। अब देखिए इसमें इकाई का अंक आपका आ गया वन। यदि यही बोले थ्री की पावर थ्री की घात में आपका अट्ठाईस बोल दे, ठीक, तो इसमें इकाई का अंक आप कैसे ज्ञात करेंगे, तो इसमें भी आपको वही करना है, चार से डिवाइड देना है। अट्ठाईस बट्टा चार कितना आ जाएगा आपका, सात चको अट्ठाईस, शेषफल आपके आ गए जीरो, शेषफल कितने आ गए जीरो। जब जीरो यहाँ शेषफल आए तो यहाँ क्या हो जाएगा आपका, तीन की घात जीरो बराबर एक, इसमें इकाई का अंक कितना आएगा, तीन की घात जीरो बराबर एक, ठीक, एक आ गया इकाई का अंक इसमें, इसमें एक। यदि आप बोले हमको कि इसको माइनस करो, मतलब आपको बोले सात की घात अड़तालीस माइनस तीन की घात अट्ठाईस बराबर कितना होगा, ठीक, इसमें इकाई का अंक कितना होगा, बराबर नहीं, इकाई का अंक क्या होगा, ठीक, जैसे हमारे पहले क्वेश्चन में था, ये देखिए इस क्वेश्चन था, इसमें इकाई का अंक आपको बोले तो आप क्या करेंगे, यहाँ वन आया है, वन माइनस वन बराबर जीरो, और यहीं यदि आपको थ्री आ जाता, ठीक, थ्री आ जाता तो यहाँ से एक कैरी लेते, इधर जो भी रहेगा इसमें वन के बाद टेंस के जगह पर, मतलब इकाई के बाद दहाई के जगह पर कुछ ना कुछ जरूर रहेगा, वहां से जब एक हासिल लेंगे तो यहाँ ग्यारह हो जाएगा, ग्यारह में तीन घटेगा तो आठ, यदि यहाँ तीन रहे, ठीक, और एक रहे तो वही जीरो हो गया, वैसे यहाँ तीन रहे तो ग्यारह में तीन गया आठ, इस टाइप से आपका हल होगा, ठीक। तो ये ट्रिक आपके लिए आपका केवल है सात की घात में रहे तो और तीन की घात में रहे तब के लिए, ठीक। तो ये है दूसरे टाइप का सवाल। वीडियो अच्छा लग रहा होगा आपको, जल्दी बन रहा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अब हम देखते हैं तीसरे टाइप के सवाल। जी हाँ, तीसरे टाइप के सवाल। तीसरे टाइप का सवाल, यदि आपके पास कोई अंक रहे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ठीक, फिर पाँच, संख्या ग्यारह से विभाजित होगी या नहीं, यदि नहीं तो शेषफल क्या होगा, क्या होगा। जी हाँ, यदि नहीं तो शेषफल क्या होगा। देखिए क्या लिखा है, संख्या एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ पाँच, ठीक, इसको आप गिनेंगे तो कितना जाएगा, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़ दस करोड़ अरब, ठीक, एक अरब तेईस करोड़ पैंतालीस लाख सड़सठ हजार आठ सौ पंचानवे। अब इसको बोलेगा आपको संख्या ग्यारह से विभाजित होगी या नहीं, ठीक, आपको चेक करना है ग्यारह से विभाजित होगी या नहीं, यदि नहीं तो शेषफल क्या होगा, ठीक, यदि विभाजित नहीं होता है तो शेषफल क्या होगा। तो इसको आप मान लीजिए हल करने बैठ जाते हैं, इतने लंबा आपको डिवाइड देना पड़ेगा, आपको दस मिनट पाँच मिनट का समय लगेगा, ठीक। इसको देखिए हम कैसे हल करेंगे, बिल्कुल दस सेकंड में इसको हल करेंगे। देखिए इस संख्या को आपको लिख लेना है one two three four five six seven eight nine five. अब इसमें देखना है सम स्थान पर कौन सा है और विषम स्थान पर कौन सा है। ये केवल आपके ग्यारह से विभाजिता का नियम जो होता है उसी के ऊपर आश्रित है, ठीक। मतलब ग्यारह से कोई भी संख्या विभाजित होता है नहीं, उसको यहाँ से चेक करते हैं। ऐसे देखिए कैसे चेक करते हैं। इधर से आपको इकाई से लेना है, इकाई से लेना है जो संख्या सम स्थान पर है। सम स्थान मतलब आपके दो चार छह आठ, मतलब इवन नंबर पे है जो संख्या, उसको लिख लेना है एक तरफ और उसको उसका योग कर देना है। देखिए यहाँ से आपका ये पहले स्थान पर है, दूसरे स्थान पर, तीसरे, चौथे, पांचवे, छठवें, सातवें, आठवें, नौवें और ये दसवें स्थान पर है, है? तो देखिए यहाँ सम स्थान ए वाला है आपका, ए वाला है सम, दो चार छह आठ दस, ये सारे आपके सम स्थान है। सम स्थान पर कौन कौन सा है यहाँ लिख लेते हैं, सबको जोड़ देते हैं। एक धन तीन धन पांच धन सात धन नौ। देखिए ए वाला सम पे है, ए वाला सम, ए सम, ए वाला, ए वाला आपका सम स्थान पर है, मतलब इन सभी को जोड़ देते हैं तो आपका कितना आ गया, तीन एक चार, चार पांच नौ, नौ सात सोलह, सोलह नौ पच्चीस, आपके पच्चीस हो गए यहाँ। अब हम इसको जोड़ देते हैं जो विषम सम स्थान के अलावा है। सम स्थान के अलावा कहाँ है, विषम स्थान पर। विषम स्थान मतलब एक तीन पांच सात नौ। तो देखिए यहाँ क्या क्या है आपका, नौवें स्थान पर दो, उसके बाद आपका सातवें स्थान पर चार, उसके बाद पांचवें स्थान पर छह, उसके बाद आपका तीसरे स्थान पर है आठ, उसके बाद पहले स्थान पर है पांच। इसको जोड़ देते हैं, चार दो छह, छह छह बारह, बारह आठ बीस, बीस पांच पच्चीस, जी हाँ पच्चीस। अब इसको माइनस कर देंगे, मतलब जो सम स्थान पर आए उनका योग करके और विषम स्थान पर आए उनका योग करके माइनस कर देना है। माइनस कितना आया आपका, जीरो। यदि माइनस करने पर यहाँ जीरो आता है, जीरो या फिर ग्यारह आता है, क्या आता है, जीरो या फिर ग्यारह आता है, तो संख्या ग्यारह से पूरी तरह से विभाजित होगी। ठीक, संख्या ग्यारह से क्या होगी, पूरी तरह से विभाजित होगी यदि जीरो या ग्यारह आता है तो। तो यहाँ आपका जीरो आ गया, मतलब ये संख्या आपको ग्यारह से विभाजित होगी, इसको आप बोल सकते हैं ग्यारह से विभाजित होगी। जी हाँ, ये संख्या आपका क्या हुआ, ग्यारह से विभाजित होगी। तो कैसे चेक किए हम, जो ये संख्या है इसमें सम स्थान पर जो जो अंक है उनका योग कर लिए, उसके बाद जो विषम स्थान पर जो अंक है उनका योग कर लिए, सब दोनों को माइनस कर दिए। तो यदि जीरो आया या फिर ग्यारह आया तो संख्या ग्यारह से विभाजित होगी। यहाँ जीरो आ गया मतलब ये संख्या ग्यारह से विभाजित होगी। तो अब चलिए दूसरे उदाहरण से इसको एक बार और समझने की कोशिश करते हैं। दूसरा उदाहरण यहाँ लिखते हैं हम। तो यहाँ देखिए आगे आपका बोला था, क्या बोला था कि संख्या ग्यारह से विभाजित होगी या नहीं, यदि नहीं तो शेषफल ज्ञात क्या होगा। तो वहाँ हमारा विभाजित हो गया, विभाजित हो, हो गया मतलब आपका शेषफल पूछेगा भी तो आपका शेषफल क्या होगा, शून्य हो जाएगा, क्योंकि पूरी तरह विभाजित हो रही है। ठीक, अब हम देखते हैं देखिए अब इस संख्या को हम चेक करते हैं कि ये संख्या जो है ग्यारह से विभाजित होगी कि नहीं। तो इस संख्या को लिख लेते हैं। देखिए one two three six seven eight nine two three लिख लिए संख्या को। अब देखिए कौन सा संख्या किस स्थान पर है, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां, आठवां, नौवां। ठीक, तो जो जो विषम स्थान पर है उसको एक तरफ जोड़ दीजिए, जो सम स्थान पर है उसको एक तरफ। तो सम स्थान पर आपके दूसरे कहलाते हैं, दूसरा, चौथा, छठवां, आठवां। ठीक, तो इन चारों को आपको जोड़ देना है। तो देखिए क्या होगा, दो प्लस छह, दो धन छह धन आपका हो जाएगा आठ धन दो। ठीक, इसको आप जोड़ लीजिए, छह दो आठ, आठ आठ सोलह, सोलह दो अठारह, कितना आ गया आपका अठारह। अब इस सम स्थान को जोड़ लीजिए तो एक धन तीन धन आपके हो गए सात धन आपके हो गए नौ धन तीन। ठीक, मतलब तीन धन नौ धन सात धन तीन धन एक। अब आपके तीन एक चार, सात चार ग्यारह, ग्यारह नौ बीस, बीस तीन तेईस, कितना आ गया आपका तेईस, कितना आ गया आपका तेईस। अब इन दोनों को आपको माइनस करना है, अठारह माइनस तेईस कीजिए या फिर आप तेईस माइनस अठारह कीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता। यहाँ अपने को बस चेक करना है कि विभाजित होगा कि नहीं। तो यहाँ करेंगे तो माइनस पांच आएगा, यहाँ करेंगे पांच आएगा। ठीक, तो देखिए आपका कितना आया पांच। और क्या मैं बोला कि यदि जीरो या ग्यारह आता है तो संख्या ग्यारह से विभाजित होगी। यहाँ हमारा क्या गया पांच। तो जी हाँ, यही देखिए, यदि नहीं तो शेषफल क्या होगा, तो यही शेषफल यही आपका है। यहाँ यदि हम शेषफल देखें तो आप देख सकते हैं पांच आ गया हमारा। अब आप लिखेंगे यहाँ कि संख्या ग्यारह से विभाजित नहीं होगी। क्या बोलेंगे, संख्या ग्यारह से विभाजित नहीं होगी। हमने देखा ग्यारह से विभाजित नहीं होगी, नहीं होगी। और शेषफल आपका कितना बचेगा, शेषफल तो पांच बचेगा। जी हाँ, शेषफल आपका पांच बचेगा। तो इस टाइप से इसमें आप देख के बता सकते हैं संख्या ग्यारह से विभाजित होगी कि नहीं और शेषफल आपका कितना बचेगा। मात्र आपको स्पीड आपका होना चाहिए कैलकुलेशन गणना करना, फिर आप ज्यादा से ज्यादा आपको दस सेकंड लगेंगे गणना करने में। तो यह है तीन टाइप के सवाल जिसको आप दस सेकंड में हल कर सकते हैं। तो आप कमेंट कर कर हमें जरूर बताइएगा वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक कर दीजिएगा, इसे सभी तक शेयर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत। नेक्स्ट मिलेंगे अगले वीडियो में।